नमस्कार, आप देख रहे हैं the Bihar top. मैं हूं आदेशपुरी। बिहार के उप मुख्यमंत्री डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव पर भले ही भ्रष्टाचार के मामले में सीबीआई और ईडी की जांच चल रही हो, लेकिन डिप्टी सीएम रहते हुए tejashwi yadav भ्रष्टाचार में किसी भी तरह का कंप्रोमाइज करते हुए नहीं दिख रहे हैं। मामला आपको है बता दें जहानाबाद का, जहां पर एक गबन करने वाले आ, जो कर्मचारी हैं उन पर पुलिस ने कार्रवाई किया है और लगभग एक साल बाद करोड़ों रुपए गबन करने वाले कर्मचारी को गिरफ्तार किया गया है। और ये जो है कार्रवाई tejashwi yadav के फटकार के कारण हुआ है। सालों से मामला लटका हुआ था, लेकिन tejashwi yadav जब जहानाबाद की यात्रा पर थे, उन्हें जब मामला पता चला, उन्हें उन्होंने पुलिस अधिकारियों की फटकार लगाई और फटकार के बाद गबन करने वाला, भ्रष्टाचार करने वाला कर्मचारी पकड़ा गया। पूरा खबर आपको हम विस्तार में बताते हैं। बता दें आपको कि जहानाबाद उदेरा स्थान सिंचाई परियोजना में एक करोड़ बत्तीस लाख बीस हजार रुपए के गबन मामले में रविवार को पुलिस ने मुख्य आरोपी रोकड़पाल राजू कुमार को गिरफ्तार किया है। यह मामला सदर थाने की पुलिस एक साल से दबाए बैठी थी। कुछ दिन पहले वाणावर दौरे पर पहुंचे उप मुख्यमंत्री tejashwi yadav के संज्ञान में मामला आने पर उन्होंने पुलिस अधिकारियों को फटकार लगाई। इसके बाद पुलिस ने तेजी दिखाई। मामले में एक अन्य आरोपी तत्कालीन कार्यपालक अभियंता अभी फरार ही हैं। बिहार सरकार की महत्वाकांक्षी योजना उदेरा स्थान सिंचाई परियोजना में ठेकेदार से लेकर विभागीय अधिकारी और कर्मियों ने भ्रष्टाचार की गंगा में जमकर डुबकी लगाई थी। करोड़ों की इस योजना में गबन का भंडाफोड़ हुआ। आ, आपको बता दें कि तब ये भंडाफोड़ हुआ जब निर्माण एजेंसी द्वारा सिक्योरिटी मनी के रूप में जमा एक करोड़ बत्तीस लाख बीस हजार रुपए की एफडी को मिली भगत से वारा न्यारा कर दिया गया। मामले में सदर थाने में दो दो एफआईआर भी दर्ज की गई थी, लेकिन किसी मामले में आरोपितों की गिरफ्तारी एक साल तक नहीं हो सकी थी। और tejashwi yadav जब पहुंचे हुए थे जहानाबाद और उनके संज्ञान में जब मामला आया, जब उन्हें बताया गया कि इसमें जो है बंदरबाट हुआ है, जो एफडी का पैसा जमा किया गया था उसमें यहाँ के कर्मचारी और कार्यपालक अभियंता मिलके बंदरबाट किए हुए हैं, तो tejashwi yadav ने पुलिस अधिकारियों की जम के क्लास लगाई और उसका देखिए असर कि एक करोड़ बत्तीस लाख बीस हजार गबन करने वाला और इसमें शामिल जो रोकड़पाल है राजू कुमार, उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया है। एक साल से अधिक समय से मामला दबा हुआ था, लेकिन tejashwi yadav के फटकार का ये नतीजा है कि जो भी आरोपी थे, गबन करने वाले थे, भ्रष्टाचार करने वाले थे, उनको पकड़ के सलाखों के अंदर किया गया है। कार्यपालक अभियंता अभी फरार चल रहे हैं, लेकिन आशा व्यक्त की जा रही है कि पुलिस जल्द ही उन पर भी दबिश बढ़ाएगी और उन्हें भी सलाखों के अंदर पहुंचाएगी।
तो tejashwi yadav आपको बता दें कि ये मामला तब का है, tejashwi yadav पर भी भ्रष्टाचार के मामले चल रहे हैं, ईडी और सीबीआई की जांच चल रही है। हालांकि ये मामले तब के हैं जब lalu yadav रेल मंत्री हुआ करते थे और tejashwi yadav का कहना है कि उस समय तो हमारा मूछ का रेख भी नहीं आया था, मैं उस समय नाबालिग था, लेकिन केंद्रीय एजेंसी बीजेपी उन्हें फंसा रही है, उन्हें भ्रष्टाचार के मामले में ज़बरदस्ती डाला जा रहा है। लेकिन उप मुख्यमंत्री रहते हुए tejashwi yadav भ्रष्टाचार में, भ्रष्टाचार को लेकर किसी तरह का कंप्रोमाइज़ करते हुए नहीं दिख रहे हैं और उनके ही फटकार का और आदेश का नतीजा है कि सिंचाई परियोजना में गड़बड़ी करने वाले, आ, रोकड़पाल को गिरफ्तार किया गया है और आगे भी इसमें गिरफ्तारी हो सकती है। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आए लाइक शेयर करें, हमारे चैनल the Bihar Top को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।